और नियूजेटिन इंडिया पर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही आरोपी नीलम के घर से किताबे बरामध हुई हैं अकाउंट डीटेल्स और डायरी के साथ दिल्ली पुलस गई है नीलम के भाई राम निवास ने बताया कि घर के किसी सदस्य से पूछताच नहीं की गई बस कमरा खंगाला गया है हमारे साथ नियूजेटिन के मारे सयोगी चमन परानिया जुड़ गया है सीधे उनका रोख करते हैं चमन और क्या डीटेल्स खबर को लेकर जी पूजा देखी जिस तरह से संसर सूक मामले में दिल्ली पुलिस लगातार जो है वो जो आरोबी है नीलम उनके घर जिन्द में जो पहुंचे थे और वहाँ पर जो है उनके अकाउंट डिटेल्स और एक वहाँ पर अमरी की तलाती ली गई और वहाँ पर जो नीलम का समान रखता था उसमें से एक डाइरी और कुछ उनकी जो अकाउंट डिटेल्स और वह पूची गई और वह अपने साथ जो ले गए हैं दिल्ली पुलिस के अधिकारी जो है वो लगातार जो है वो जिन्द के आसपास के इलाके हैं वहाँ पर नीलम जिन किन से संपर्क में थी उसमें भी जानकारी जो है जुटाने में जुटी हुई है जी जमन शुक्री आपका तो नीलम के घर यहाँ पर पुलिस पहुंची है रहा कि पूछताच किसी से नहीं की गई लेकिन छापे मारी की गई और वहाँ से कुछ सामान पुलिस अपने साथ लेकर गई है क्योंकि नीलम के सान अंदोलन से भी जुड़ी हुई थी ऐसे में उससे जुड़ी कुछ डीटेल्स भी वहाँ पर खंगा ली गई है बड़ी खबर है उस वक्त न्यूसेचिम इंडिया पर और उधर बंबिया गैंग को लेकर बड़ा परदा फाश हुआ है बताया गया कि बंबिया गैंग की कमान सिद्धु मुसेवाला के फरार मैनेजर सगुन पीट और मंदीब धालिवाद समाल रहे हैं सिद्धु मुसेवाला की हत्या पिछले साल हुई थी और इस हत्या में लॉरेंस गैंग का नाम सामने आया था जबकि लॉरेंस और बंबिया गैंग के बीच दुश्मनी है लेकिन यहाँ देखिए बड़ी खबर इस वक्त की न्यूस इटिन इंडिया पर आप देख रहे है बंबिया गैंग को लेकर ये बड़ा परदाफाश हुआ है बताया ये जा रहा है कि बंबिया गैंग की कमान सिद्धु मुसेवाला के फरार मैनेजर सगुन फ्रीत और मंदीब धालिवास समाल रहे हैं दोनों फिलाल पूल उसकी गरफ से दूर है और आस्ट्रेलिया में ब बंबिया गैंग के नए सरगना का दरसल परदाफाश हुआ है और आस्ट्रेलिया से ही इस गैंग को अपरेट किया जा रहा है